तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ हाल ही में प्राइम वीडियो पे रिलीज हुई एक हॉरर कॉमेडी मूवी। इस फिल्म का नाम है Stree 2, जो कि दो महीने पहले बॉक्स ऑफिस पे रिलीज हुई थी और इसने बम्पर कमाई की है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को भी लाइक कर दे, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो कहानी की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ के पार्ट वन खत्म हुआ था। स्त्री जो कि एक चुड़ैल है, वो फिर से चंदेरी गाँव में जाने का सोचती है, लेकिन वो देखती है कि गाँव के बाहर में उसी का स्टैचू बना हुआ था और वहाँ लिखा हुआ था, ओ स्त्री रक्षा करना। ये देखकर स्त्री वहां से चली जाती है, लेकिन स्त्री के जाते ही गांव में एक और खतरा आ जाता है। झाड़ियों में से कुछ भयानक आवाज आने लगती है। तभी जमीन के अंदर से कुछ तो बाहर निकलता है। काफी रात हो चुकी थी और सभी लोग घर पर सो रहे थे, लेकिन एक लड़की को देखते हैं जो अपने फोन में घुसी हुई थी और सिगरेट पीने के लिए बाहर निकलती है। तभी उसे भयानक आवाज सुनाई देती है और फिर उसे अपने पीछे फिर उसे पीछे कोई दिखाई देता है और उसके सामने एक बॉल जैसा कोई चीज रोल करते हुए उसके पैर के सामने आकर रुकता है। वो उसे उठाकर देखती है, लेकिन ये तो कोई भयानक शैतान था जिसका नाम है Sarkata, और वो उस लड़की को जकड़ लेता है और अपनी दुनिया में लेकर चला जाता है। अब कहानी जाती है कुछ साल के बाद। देखते हैं कि चंदेरी गांव में फिर से महापूजा का समय आ गया था। पूरे गांव को सजाया जाता है और स्त्री के मूर्ति को भी साफ सुथरा कर दिया गया था। ये पूजा सिर्फ औरतें करती हैं और मर्दों से कहा जाता है अपने घर पर ही रहने। अब रात के समय देखते हैं कि गांव में मेला लगता है और वहां पर हम रुद्रा को देखते हैं जो कि गाना गाते हुए सभी का मनोरंजन कर रहा था और वो सभी को स्त्री की कहानी बताता है कि कैसे वो महापूजा के समय अगर कोई भी मर्द बाहर घूमते हैं तो उन्हें पकड़कर वो ले जाती है आधी रात के वक्त, वो भी मर्दों को निर्वस्त्र करके। इसलिए सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए घर के बाहर लिखते हैं ओ स्त्री का लाना। आखिर में एक रखवाला आता है विक्की, और उसी ने स्त्री को अपने प्यार के जाल में फंसाया और स्त्री की जान तो उसकी चोटी में थी, इसलिए उसने उसके चोटी को काट डाला और विकी ने पूरे गांव की पुरुषों की जान बचा ली और स्त्री को मिला इज्जत और सम्मान। अब अगली सुबह एक पोस्टमैन आता है और रुद्रा को एक चिट्ठी देता है। पोस्टमैन को लग रहा था कि ये कोई लव लेटर है क्योंकि एनवलप को देखकर ऐसा ही लग रहा था, मगर उस एनवलप के अंदर एक किताब होता है जिसमें किसी का फोटो था जो एक कटे हुए सिर को अपने हाथ में लेकर खड़ा था, जिसे देखकर रुद्रा काफी घबरा जाता है। अब हम विकी को देखते हैं जिसे मिलने के लिए उसकी चुड़ैल गर्लफ्रेंड आती है। विकी उसके साथ रोमांस करने लगता है और जब वो उसके करीब जाता है तो वो स्मेल करता है और पूछता है कि क्या आप दारू पीकर आई हैं। वो उसे एक थप्पड़ लगाती है, लेकिन थप्पड़ लगते ही वो होश में आता है और देखता है वहां तो रुद्र उसे मिलने आया था। रुद्र उसे समझाता है कि आखिर तूने खुद का क्या हाल कर लिया है, ऐसे करने से वो तुझसे मिलने आएगी क्या? कभी नहीं आएगी। वो लड़की बस एक छलावा है। लेकिन विकी अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में कुछ भी उल्टा सीधा नहीं सुनना चाहता था। खैर, रुद्रा विकी को किताब दिखाता है जो कि पोस्टमैन ने दिया था। किताब का नाम है चंदेरी पुराण और उसमें स्त्री की कहानी लिखी हुई थी जो उसे पहले से पता है, लेकिन एक कागज के टुकड़े में लिखा हुआ था वो आएगा।
मगर ये तो रुद्रा को भी नहीं पता कि आखिर कौन आएगा। रुद्रा काफी डरा हुआ था और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर किताब के पन्ने फटे हुए क्यों हैं और इतने समय के बाद आखिर उस आखिर उस किताब को भेज कौन रहा है। कोई तो है जो उन्हें चेतावनी दे रहा है, लेकिन विकी को इस सब में इंटरेस्ट नहीं था और वो सोचता है कि ये बस बकवास है और वहां से चला जाता है। वो अपने घर आता है और उसके घर के बाहर बोर्ड लगा हुआ था, चंदेरी का रक्षक। उसके पापा उसे पूछते हैं कि आगे करना क्या है। अगर विकी ऐसे ही टाइम पास करता रहा तो गांव के सभी लड़कियां शहर चली जाएंगी और विकी को शादी के लिए कोई भी नहीं मिलेगा। विकी को इसे फर्क नहीं पड़ता तो उसके पापा उसे समझाते हैं शादी कर लेने के लिए, लेकिन विकी नहीं मानता। इसीलिए उसके पापा पैसे देते हैं और कहते हैं जा फ्रेंडशिप करके आ। फ्रेंडशिप मतलब वही जो आप सोच रहे हैं। विकी गुस्सा हो जाता और कहता है कि आपको पाप लगेगा, मैंने व्रत रखा है और आप मुझे ये सब कुछ सुना रहे हैं। इसके बाद जाता है वो अपने दोस्त बिट्टू से मिलने और वहां पर भी विक्की कुछ भी नहीं खा रहा था। तो बिट्टू मजाक में कहने लगता है कि तुझे सोलह सोमवार का व्रत नहीं, तुझे तो अक्षय एकादशी का व्रत रखना चाहिए ताकि पिशाचनी से तेरा पीछा छूटे। गुस्से में विक्की अपना पैसा वापस ले लेता है जिसे बिट्टू अपनी गर्लफ्रेंड चिट्टी के लिए टेडी बियर खरीदने वाला था, इसलिए बिट्टू गिड़गिड़ाने लगता है। विक्की उसे कहता है कि उसकी गर्लफ्रेंड के बारे में कुछ भी उल्टा सीधा ना कहने और दिल से माफी मांगने। खैर अब इसके बाद वहां पर चिट्टी जॉगिंग करते हुए पहुंच जाती है और अपने बॉयफ्रेंड को बर्गर खाते हुए देखकर वो बिट्टू को बहुत डांटने लगती है। विकी कहता है कि बर्गर मैं खा रहा था और वो उसे पूछने लगती है कि आखिर तुम जॉगिंग करने क्यों नहीं आते। वो उसे समझाती है कि उस लड़की को भूल जाओ, वो नहीं आने वाली। फिर वो वहां से चली जाती है और वो बिट्टू को प्यार से बिट्स कहती है, लेकिन मजाक में विक्की अपने दोस्त से कहता है कि अच्छा है तेरा नाम टीटू नहीं है। अब इसके बाद रात के समय देखते हैं विक्की बिट्टू को लेकर चिट्टी के घर आता है और बिट्टू अपनी गर्लफ्रेंड को कहानी सुना रहा था ताकि उसे नींद आ जाए। जब वो सो जाती है तो बिट्टू बाहर आता है। दोनों वहां पर रंगीन बातें करने लगते हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि उनके पीछे कोई तो खड़ा था जो वहां से उड़कर चला जाता है। चिट्टी सो गई थी, लेकिन तभी उसका दरवाजा खुल जाता है और वो जाग जाती है और उसके कमरे में वो कटा हुआ सिर रोल करके बिस्तर के नीचे चला जाता है, लेकिन उसे बिस्तर के नीचे कुछ भी नहीं दिखता। वो फिर से सो जाती है, मगर वो कटा हुआ सिर उसके पीछे ही था। जब वो मुड़ती है तो वहां पर फिर से कोई नहीं होता। अचानक से उसके सामने सर कटा आ जाता है और वो चिट्टी को लेकर वहां से चला जाता है। चिट्टी के चिल्लाने की आवाज सुनकर सभी लोग भागते हुए अंदर आते हैं और उन्हें बाथरूम का दरवाज़ा टूटा हुआ मिलता है, जिससे सभी लोग हैरान हो गए थे और गांव के सभी लोग फिर से निकल पड़ते हैं चिट्टी को ढूंढने के लिए। रुद्रा को फुटप्रिंट मिलता है जो काफी बड़ा था। सभी लोग सोच रहे थे कि इतना बड़ा पैर किसका हो सकता है। रुद्रा कहता है ये किसी दानव का पैर है। वहां अंधेरे में एक नशेड़ी आदमी सोया हुआ था और वो कहता है कि सर कटा उसे ले गया, मैंने देखा उस शैतान का सर कटा हुआ था। बिट्टू को वहां पर उसकी गर्लफ्रेंड का मोजा मिलता है जिसे लेकर वो रोने लगता है। विकी को अंधेरे में कोई खड़ी देखने को मिलती है जो उसे ही घूर रही थी। वो वहां से चली जाती है। विक्की उसका पीछा करता है और आखिर में वो उसी जगह पहुंचता है जहां स्त्री रहती है, लेकिन उसे वहां पर उसकी पिशाचिनी गर्लफ्रेंड मिलती है। पहले तो उसे लग रहा था कि ये सब उसका सपना है, लेकिन जब वो उसे थप्पड़ मारती है तब उसे यकीन होता है कि ये सब कुछ असली है। दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत खुश थे और वो विकी को बताती है, मुझे पता है कि उस लड़की को कौन लेकर गया है। चिट्टी ही नहीं, बहुत सारी लड़कियां गायब हुई हैं और ये वही है जिसने वेश्या को मारकर स्त्री बनाया था, इसीलिए स्त्री के जाने के बाद वो वापस आ गया है। वो लड़की उसे वहां पर एक मूर्ति दिखाती है, लेकिन वहां पर एक छोटी बच्ची थी। विकी पूछता है ये कौन है, तो वो कुछ नहीं कहती। बिट्टू रुद्रा के दुकान में होता है और वो सोच रहा था विक्की भी गायब हो गया, उसकी गर्लफ्रेंड भी गायब हो गई है, कहीं दोनों एक साथ भाग तो नहीं गए। तभी वहां पर विकी आता है और वो रुद्रा से कहता है चिट्ठी खोलकर दिखाने। चिट्ठी सुनकर बिट्टू को लगने लगता है उसकी गर्लफ्रेंड के बारे में यहाँ बात हो रही है, तो वो गुस्सा होने लगता है। मगर रुद्रा उसे बताता है अरे लेटर की बात हो रही है। रुद्रा किताब में पढ़ता है कि स्त्री के हत्यारे थे चंद्रभान और उसकी पंचायत, और चंद्रभान गाँव का मुखिया था और वो बहुत ताकतवर था, अयाश और शराबी भी, और दुशासन उसका आदर्श था और चीरहरण करना उसका शौक था। उसके हिसाब से औरतों का काम था चूल्हा चौका करना, जब मन हो उनके साथ सोना। चंद्रभान और उसके साथी एक तवायफ का मुजरा देखने के लिए जाते थे, लेकिन जब तवायफ शादी करना चाहती थी तो चंद्रभान और उसके लोगों ने उस तवायफ के प्रेमी का गला काटा और उनके छोटे बच्चे के सामने उन दोनों को जला दिया। और जब वो तवायफ स्त्री बन के वापस आई तो वो चंद्रभान और उसके साथियों का सर काट कर दो गज जमीन के नीचे गाड़ दी थी और वो Sarkata आज भी यहीं कहीं दफन है। तब उन्हें समझ आता है कि उन्हें लग रहा था कि गांव की लड़कियां जॉब करने के लिए शहर जा रही हैं, लेकिन असली में वो Sarkata उन्हें पकड़ के ले जा रहा था। बिट्टू विकी से पूछता है कि आखिर तुझे ये सब कैसे पता, तो वो मुस्कुराते हुए कहता है कि उसकी गर्लफ्रेंड वापस आ गई है। विकी फिलहाल काफी खुश था कि उसकी गर्लफ्रेंड वापस आ गई है और वो उसके साथ वक्त बिताता है, लेकिन जब वो उसके साथ तस्वीर लेने की कोशिश करता है तो वो उसे रोकती है और मना करती है। फिर जब दोनों रोमांस करते हैं तो अचानक से उसका चेहरा भयानक हो जाता है और वो विकी की उंगली काट लेती है, जिससे कि वो चिल्लाने लगता है। फिर वहां पर रुद्रा और बिट्टू पहुंच जाते हैं, पर देखते हैं कि विकी की उंगली में कुछ भी नहीं हुआ था। बिट्टू उसे पूछता है कि अगर वो तुम्हें मिली भी थी तो तुमने उसे पूछा कि चिट्टी कहाँ है। फिर दोनों विकी को समझाते हैं कि तुम जो भी देख रहे हो वो सब भ्रम है, सच नहीं है। बिट्टू भी काफी उदास था और उसे कहता है कि अब हमें तुमसे ही उम्मीद है कि तुम हमारे लिए चिट्टी को ढूंढ सकते हो। इसलिए बिट्टू उसे कहता है Sarkate से लड़ने के लिए। इसीलिए विकी उन दोनों से कहता है कि Sarkate से लड़ने के लिए उसने एक रास्ता ढूंढ लिया है। वो लोग पूछते हैं कौन सा रास्ता, तो विकी बताता है स्त्री को वापस बुलाना पड़ेगा। बिट्टू उसे पागल कहने लगता है, कहता है कि इतनी मुश्किल से हमें स्त्री से छुटकारा मिला और वैसे भी उसकी सारी शक्ति तो उसकी चोटी में थी जो तुमने काट दी, तो उसे बुलाकर फायदा क्या। रुद्रा भी कहता है वो स्त्री है, कुछ भी कर सकती है, वो अपने चोटी की मोहताज नहीं है। मगर वो लोग सोच रहे थे कि स्त्री को बुलाएंगे कैसे, इसीलिए वो लोग पहुंच जाते हैं अपने दोस्त जाना से मिलने के लिए जो अभी दिल्ली में है और वहां वो आईएएस की तैयारी कर रहा है। जना को अभी भी दोहरे आते हैं और वो लोग उसे बताते हैं कि अब जना ही है जो स्त्री को बुला सकता है। तभी घर में एक जोर की आवाज़ आती है, मगर जना छुपाने की कोशिश करता है।
कहता है, ऐसा कुछ भी तो नहीं हुआ। दोनों दोस्त को लग रहा था ज़रूर कोई लड़की है अंदर में और उसके दोस्त का चक्कर चल रहा है, लेकिन असली में अंदर में एक भेड़िया था मतलब भास्कर, जो उन सभी को देखकर वहाँ से भाग जाता है। जाना उन पर चिल्लाने लगता है, अंदर जाने की क्या ज़रूरत थी? आखिर तुम लोग मेरी बात सुनते क्यों नहीं? मगर वो स्त्री का नाम सुनकर काफ़ी डर गया था और वो वापस चंदेरी गाँव नहीं जाना चाहता। लेकिन वो लोग उसे झूठ मूठ कहने लगते हैं कि तुझे स्त्री का नाटक करना होगा। वही नाटक जो रुद्रा करवाता है मेले में। अब इसके लिए वो मान जाता है और वो उसे गांव ले आते हैं। जाना अपने मम्मी पापा से मिलता है जो अपने बेटे को यहाँ देखकर काफी खुश थे। फिर वो रुद्रा से मिलता है और अब पूरी टीम वापस से एकजुट हो चुकी थी। वो लोग जाना को बताते हैं कि Sarkata बिट्टू की गर्लफ्रेंड चिट्टी को उठाकर ले गया है। जाना हैरान हो जाता और कहता है, असंभव। मतलब कि उसे इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था कि बिट्टू की कोई गर्लफ्रेंड भी है और इसीलिए स्त्री को वापस बुलाना होगा। स्त्री को बुलाने का जिम्मा जाना के ऊपर है, मगर वो डरने लगता है, पर उसके दोस्त उसे समझाते हैं कि स्त्री का अंश तुम्हारे अंदर है, इसलिए तुम्हें बस हमें दिशा दिखानी है। अब आखिर में वो लोग पुरानी हवेली पहुंच जाते हैं, जहां जना काफी डरा हुआ था। कहता है कि हम सुबह में आते हैं, मगर रुद्रा कहता है स्त्री रात में ही निकलती है और यही सही मौका है। अब वो लोग अंदर जाते हैं, मगर जना कहता है कि इस तरह से स्त्री वापस नहीं आएगी, वो अकेले में मर्द को उठाकर ले जाती है। अब साइड में जाकर विक्की बिट्टू और रुद्रा को बताता है कि हमें जना को यहाँ अकेले छोड़कर जाना होगा, तभी स्त्री वापस आएगी। फिर वो लोग जना को कहते हैं, अरे देख इंद्रधनुष। जना इंद्रधनुष देखने लगता है और इतने में वो सभी लोग वहाँ से भाग जाते हैं, जना को अकेला छोड़कर। रुद्रा और बिट्टू को भयानक आवाज सुनाई देने लगती है और वो लोग वहाँ से भाग निकलते हैं। विक्की हवेली में अकेला भटक रहा था, तभी उस तभी उसे कमरे में Sarkata देखने को मिलता है, इसलिए वो उल्टे पैर वहाँ से भाग आता है। अब वो लोग फैसला करते हैं कि वो लोग कभी भी अकेले नहीं जाएंगे। विक्की को पता है स्त्री कहाँ मिलेगी। अब वो लोग उस मूर्ति के पास आते हैं और रुद्रा देखता है कि ये तो वही मूर्ति है जो उसने चंदेरी पुराण में देखा था। अचानक जना गायब हो जाता है और वो लोग देखते हैं कि जना हवा में लटका हुआ था और उसकी आंखें सफ़ेद हो गई थी। जना नीचे गिर जाता है और वो लोग देखते हैं कि जना मर चुका था। तभी उसे अचानक होश आ जाता है और वो चिल्लाकर कहता है, हमें यहाँ से भागना होगा, वो वापस आ गया है। वो लोग वहां से निकलते हैं और देखते हैं कि Sarkata उनके पीछे ही खड़ा था। Sarkata उन चारों का पीछा करने लगता है, लेकिन वो सिर्फ जना के पीछे जाता है। जना रुद्रा से दारू लेकर Sarkata के ऊपर छिड़कने लगता है, जो कि Sarkata को काफी पसंद आता है। फिर जना लाइटर से Sarkata पे आग लगा देता है और Sarkata से उन्हें छुटकारा मिल जाता है। वो लोग जान बचाते हुए स्त्री के मूर्ति के सामने आते हैं और जना बहुत ज़्यादा डरा हुआ था और कहने लगता है कि मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था। तभी जना को फिर से विजन्स आने लगते हैं और वो कहता है कि Sarkata यहीं आ रहा है और वो चारों छुप जाते हैं, लेकिन आखिर में वहां पर Sarkata पहुंच जाता है और वो विकी को गले से पकड़ लेता है और बाकी के दोस्त उसे बचाने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन कोई फायदा नहीं होता। आखिर में वहां पर विकी की गर्लफ्रेंड आ जाती है, जिसे देखकर Sarkata विकी को छोड़ देता है और वो अपनी चोटी से सरकटे पर हमला करती है, लेकिन Sarkata उसका चोटी पकड़कर उसे फेंक देता है और Sarkata वहां से गायब हो जाता है। विकी अपनी गर्लफ्रेंड को संभालता है और आखिर में सभी लोग विकी के गर्लफ्रेंड को देख ही लेते हैं कि इतने में स्त्री का जो स्टैचू था वो गिर जाता है और वहां पर उसी जगह पर Sarkata खड़ा था, चंडेरी गांव पर अपना दबदबा दिखाने के लिए, जैसे कि वो पहले गांव का मुखिया हुआ करता था। अब अगले दिन सभी लोग Sarkate के बारे में बात कर रहे थे और विक्की देखता है कि ये चोटी तो स्त्री की है। वो कहती है कि हाँ, ये चोटी उसी की है। पार्ट वन में हमने देखा था कि स्त्री के कटे हुए चोटी को वो अपने बाल में लगा लेती है और ये चोटी लगाकर उसने अपनी शक्तियां बढ़ाई है। बिट्टू से कहता है कल रात के लिए थैंक्स दीदी। विक्की अपने दोस्त के बारे में कहने लगता है कि आज ही आपको दीदी कह रहा है, पीठ पीछे पिशाचनी बोलता है और रुद्रा भी आपको छलावा कहता है। रुद्रा कहने लगता है कि अरे आप इतने दिन तक गायब थी ना, तो हमें लगा आप असली में नहीं है। तो वो कहती है कि मैं काला जादू का अभ्यास करने गई थी। वो उन सभी से कहती है फिलहाल के लिए हमें Sarkate के बारे में सोचना है, वो बहुत ज्यादा ताकतवर है। तुमने देखा कि उसने मुझे किस तरीके से उठाकर फेंक दिया था। महापूजा के समय उसकी शक्तियां बढ़ जाती है। पूजा के आखिरी दिन तक उसे रोकना होगा, वरना महाविनाश होगा। इसके बाद वो लोग जना से मिलने के लिए जाते हैं जो डर के मारे सो भी नहीं पा रहा था और उसकी माँ बस चिल्लाए जा रही थी। विकी की गर्लफ्रेंड जना के सिर पर हाथ रखती है और वो कुछ मंत्र पढ़ने लगती है, जिससे कि जना अब थोड़ा बेटर फील कर पा रहा था। जना बताता है कि उसे एक जगह दिखाई देती है जहां से वो Sarkata वापस आया। वो जगह बहुत भयानक है और जब वो उस रात मर गया था, वो असली में मरा नहीं था बल्कि उसी जगह पर गया था। वहाँ हर एक चीज सूखी हुई थी, चट्टानें उल्टी थी और वहाँ लावा भी था। बहुत सारी लड़कियां भी होती हैं जो सफेद साड़ी पहनी हुई थी और गंजी होती है। अब अपनी गर्लफ्रेंड को गंजी इमेजिन करके बिट्टू रोने लगता है। वो लड़की कहती है कि Sarkate को उस हर लड़की से प्रॉब्लम है जो नए विचारों वाली है, जो इंडिपेंडेंट रहना चाहती है। इसलिए वो लोग सोचते हैं कि अब गांव वालों को भी बताने का समय आ गया है। रुद्रा गांव वालों को Sarkate के बारे में बताता है। एक औरत कहने लगती है मगर हम लोग तो इंडिपेंडेंट है भी नहीं, हम तो सिंपल से औरत हैं। रुद्रा उसे कहता है कि आप सोशल मीडिया पर हैं, व्हाट्सएप चलाती हैं, फोटो पोस्ट करती हैं, तो आप भी Sarkate के लिस्ट में हैं। Sarkate को गांव से भगाने के लिए हवन कीर्तन गांव में होने लगता है और गांव की सारी लड़कियां वापस से विकी के पास आती है और उन्हें अब डीप कट वाला ब्लाउज नहीं पहनना, Sarkate से बचने के लिए शरीर जितना ढका हो उतना अच्छा होगा। गांव की औरतें विकी पर काफी ज्यादा गुस्सा थी कि विक्की ने स्त्री को गांव से क्यों निकाल दिया, क्योंकि औरतों को यह बहुत पसंद था कि स्त्री के वजह से सारे मर्द गांव में भीगी बिल्ली बनकर रहते थे। लेकिन अब वो औरतें चाहती हैं कि Sarkate से विक्की लड़ेगा और वो गांव की औरतों को आजाद करवाएगा और उन्हें तो अब विक्की पर ही पूरा भरोसा था कि वही अब दोबारा से चंदेरी का रक्षक बनकर उन सभी को बचाएगा। लेकिन असली में विकी की तो हालत ही खराब थी, क्योंकि वो जानता है कि वो Sarkate के सामने टिक भी नहीं पाएगा। वो लड़की भी उसे कहती है कि तुम्हें भागने के बारे में नहीं बल्कि लड़ने के बारे में सोचना चाहिए। वो उसे भरोसा दिलाती है कि अगर तुम स्त्री को गांव से निकाल सकते हो तो तुम Sarkate को भी हरा सकते हो। उसकी आंखों में देखना और ये खंजर उसके छाती में घुसा देना। बहुत सोचने के बाद विक्की मान जाता है मगर वो लोग सोचने लगते हैं कि Sarkate को बुलाएंगे कैसे। रुद्रा कहता है वो तो अय्याश था, मुजरा देखता था, तो गांव में एक डांस प्रोग्राम रखवाते हैं। मगर प्रॉब्लम यह है कि ऐसे सिचुएशन में गांव में डांस करेगी कौन, सभी तो डरी हुई हैं। रुद्रा कहता है एक है जो अपनी जान जोखिम में डाल सकती है मेरे लिए। सभी लोग हैरान हो जाते हैं, हैं आपके लिए। अब इसके बाद वो लोग जाते हैं शमा नाम की लड़की से मिलने के लिए, जिससे रुद्रा प्यार करता था। रुद्रा उसे कहता है कि तुमसे काम था। शमा कहती है जान भी मांग लो वो भी हाजिर है। रुद्रा उसे कहता है कि तुम्हें गांव में एक डांस करना है। शमा कहती है मतलब जान ही मांग रहे हो तुम, लेकिन वो मान जाती है। अब गांव में डांस प्रोग्राम होता है जहां शमा डांस करती है और मर्दों की खुशी का तो ठिकाना नहीं, मगर वहां कहीं भी विकी की गर्लफ्रेंड नजर नहीं आ रही थी। कुछ समय के बाद जना देखता है अपने विजन में कि Sarkata गाँव के आसपास ही कहीं है। सभी लोग डांस में मस्ती कर रहे थे कि अचानक से वहां पर बिजली चली जाती है और शमा डरने लगती है। सभी लोग शमा को घेर लेते हैं कि कहीं Sarkata उसे उठा कर ना ले जाए, लेकिन आखिर में उनके सामने Sarkata आ जाता है और विकी खंजर लेकर आगे बढ़ता है, लेकिन वो उसे मार नहीं पाता और वो विकी को पीछे गिरा देता है और Sarkata सारे मर्दों के ऊपर वशीकरण जैसा कुछ कर देता है, जिससे वो अब Sarkate के वश में आ जाते हैं और Sarkata आराम से शमा को वहां से लेकर चला जाता है। रुद्रा रोने लगता है क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड को भी Sarkate ने किडनैप कर लिया। विकी को होश आता है तो वो कहता है कि Sarkate को देखने के बाद उसे सब कुछ धुंधला धुंधला सा नजर आ रहा था। दूसरी तरफ गाँव के सभी मर्द Sarkate के वश में थे और बिट्टू भी अपने होश में नहीं था। विकी और जना बिट्टू की आंखों को देखकर समझ जाते हैं कि Sarkata उन सभी को कंट्रोल कर रहा है। गांव में स्त्री की मूर्ति को ढक दिया जाता है और स्त्री कल आना पर कालिक पोत दिया जाता है। लड़कियों से किताब, फोन सब कुछ छीन लिए जाते हैं। रात के समय विकी से मिलने के लिए फिर से उसकी गर्लफ्रेंड आती है और विकी पूछने लगता है कि आप कल रात कहाँ थी। वो कहती है मैं उस जगह जाने की कोशिश कर रही थी जहाँ Sarkata रहता है। मुझे लगा जब तक वो यहाँ गाँव में आएगा मैं उसके दुनिया में जाकर उन सभी लड़कियों को छुड़ा लूंगी, मगर मैं अंदर भी नहीं जा पाई। विकी उसकी बातों पर यकीन नहीं करता और कहता है कि मैं तो आपके बारे में कुछ जानता भी नहीं। वो कहती है कि अगर मैंने तुम्हें अपनी सच्चाई बता दी तो हमारे बीच ये जो भी है सब कुछ खत्म हो जाएगा। और वो कहती है कि हमारा और तुम्हारा जो रिश्ता है ये समय से भी परे है। ये सुनकर वो मुस्कुराने लगता है। अब इसके बाद उसे मिलने के लिए जना और रुद्रा आते हैं और रुद्रा काफी उदास था क्योंकि शमा को Sarkata उठा कर ले गया और वो किताब लेकर आया था और कहता है कि जिसने भी ये किताब भेजा है उसे पता है कि Sarkate को हराना कैसे है और उसके पास Sarkate के बारे में बहुत सारी जानकारी हो सकती है और उसे ये भी पता होगा कि Sarkate के जगह पर हम लोग कैसे जा सकते हैं। ये चिट्ठी कहाँ से आई है ये भी पता चला स्टैंप को देखकर। और वो लोग पहुंच जाते हैं भोपाल के पागल खाने में और वहां वो लोग एक आदमी से मिलते हैं जो बताता है कि Sarkata उसका पूर्वज था और उसी ने रुद्रा को वो किताब भेजा चेतावनी देने के लिए। वो सभी लोग उससे मदद मांगते हैं, कहते हैं कि Sarkate ने चंदेरी के सारे मर्दों की सोच बदल दी है, औरतें खतरे में हैं, अब आप ही हमारी मदद कर सकते हैं। Sarkata कहाँ रहता है ये बताने के लिए वो आदमी एक पहेली बताने लगता है। कहता है कि वहाँ पर कोई भी नहीं जा सकता, न नर जा सकता है न मादा, अगर जा सकता है तो दोनों आधा आधा, और नहीं रुकेगी उसकी खलबली जब तक उसे नहीं मिलती है उसकी बलि।
अब वो सभी वापस अपने गांव आ जाते हैं और वो सब देखते हैं कि आज महापूजा का आखिरी दिन है और अगर आज वो लोग Sarkate को नहीं रोकते हैं तो उसने जितनी भी लड़कियों को किडनैप किया है वो उनकी बलि चढ़ा देगा। आखिर में वो लोग प्लान डिस्कस कर रहे होते हैं कि अब करना क्या है और वो Sarkate तक जाएंगे कैसे। फिर वो लोग सोचते हैं पहेली के बारे में कि वहाँ सिर्फ आधा नर और आधा नारी जा सकता है। तब वो लड़की कहती है अर्धनारीश्वर के बारे में। वो कहती है कि अगर Sarkate को हराना होगा तो पुरुष और नारी को एक होना होगा और फिलहाल विकी को Sarkate के सर को काटने के बारे में सोचना है, वो भी एक बार में। अब वो प्रैक्टिस करना शुरू कर देता है, लेकिन वो एक बार में तो कुछ भी नहीं काट पा रहा था। रात के समय वो सभी लोग हवेली पहुंच जाते हैं Sarkate का सामना करने के लिए, लेकिन उनके पीछे पीछे बिट्टू भी आ गया था जो Sarkate के वश में है और वो लोग उसे बांध देते हैं। इसके बाद विक्की और उसकी गर्लफ्रेंड दोनों एक हो जाते हैं, मतलब कि वो उसके अंदर चली जाती है और आसानी से वो लोग Sarkate की दुनिया में पहुंच जाते हैं और अंदर आते ही दोनों अलग होते हैं। वो लोग आगे बढ़ते हैं और उन्हें सामने खौलता हुआ लावा मिलता है और दूर उन्हें नजर आ रहा था जहां सभी लड़कियों को कैद करके रखा गया था। वो विकी से कहती है जाओ उन्हें बचा लो। विकी उसके साथ जाना चाहता है, लेकिन वो कहती है कि वो यहीं रहेगी क्योंकि Sarkate को उसकी बलि चाहिए। विकी उसे कहता है उसे तो स्त्री की बलि चाहिए, आपकी नहीं। मगर वो कहती है कि Sarkate के लिए तो स्त्री मैं ही हूँ क्योंकि अब उसकी चोटी मेरे पास जो है। विकी उसे अकेला नहीं छोड़ना चाहता था, ना ही वो उसे बलि चढ़ने देगा। वो कहती है विकी प्लीज मेरे लिए मान जाओ। अब इसके बाद विकी मान जाता है और चला जाता है लड़कियों को बचाने के लिए। और अंदर जो कुछ भी हो रहा था बाहर बैठकर जाना अपने विजन में सब कुछ देख रहा था। विकी वहां पर शमा और चिट्टी को देख लेता है और उन्हें होश में आने के लिए कहता है, मगर कोई फायदा नहीं होता। Sarkata उस लड़की के सामने आ जाता है और उसकी सारी शक्तियां अपने अंदर खींचने लगता है और वैसे ही वो बाकी सारी लड़कियों के साथ भी करने लगता है। मतलब कि Sarkata सभी लड़कियों की बलि चढ़ाना चाहता था। ये देखकर विकी अपनी गर्लफ्रेंड को बचाने के लिए वापस आता है और खंजर से Sarkate के सिर को दो हिस्सों में काट देता है और उस लड़की को बचा लेता है, जिससे सारी लड़कियों की जान बच जाती है। लेकिन इतने में वहां पर बहुत सारे Sarkate आ जाते हैं, मतलब कि वो जितना भी Sarkate का टुकड़ा करता है उतना ही ये बढ़ता जाता है और उनसे लड़ने के लिए स्त्री अपनी चोटी निकाल लेती है और उन सभी पर हमला करती है और Sarkate को काटने लगती है। लेकिन वो Sarkate को जितना काटते हैं उतना ही वो बढ़ते जाते हैं। उन्हें वहां पर एक तलवार दिखाई देता है जिस पर वो कहती है कि शायद इसी तलवार से स्त्री ने इसका सिर काटा था और इसी तलवार से Sarkate को मारा जा सकता है। लेकिन जैसे ही वो तलवार निकालने के लिए जाता है विकी तलवार नहीं निकाल पाता। तो वो लड़की उसे कहती है जल्दी मत करो, अपने दिल से निकालो। लेकिन फिर भी कुछ नहीं होता। Sarkata विकी को कैद कर देता है और फिर से वो उस लड़की के पावर को खींचने लगता है और सभी लड़कियों के साथ वैसा ही होता है। अब दोनों बुरी तरह फंस चुके थे, इसीलिए उन्हें बचाने के लिए वहां पर भास्कर आ जाता है, मतलब के भेड़िया, और वो एक एक कर Sarkate को पकड़ कर कच्चा चबाने लगता है, जिससे कि विकी और उसकी गर्लफ्रेंड आजाद हो जाते हैं। और विकी कहता है कि एक कुत्ता हमें बचाने के लिए आया, लेकिन वो लड़की कहती है कुत्ता नहीं भेड़िया। मगर अभी भी Sarkata मरा नहीं था।
और वो अपने पूरे शरीर के साथ वापस आता है। ये देखकर भेड़िया उसके ऊपर कूद जाता है, लेकिन वो आसानी से भेड़िया को वहाँ से दूर फेंक देता है। इसके बाद वो लड़की अपने चोटी से Sarkate को जकड़ लेती है। विकी खंजर लेकर उसके छाती में घुसा देता है, लेकिन लेकिन उसकी चमड़ी इतनी मोटी थी कि खंजर अंदर गया ही नहीं था। Sarkata उन दोनों पर हावी हो जाता है और उस लड़की के चोटी को काट कर फेंक देता है और वो लड़की जोर से चीखती है और अपनी माँ को पुकारती है। इसके बाद वहाँ पर स्त्री आ जाती है। फिर स्त्री और Sarkata के बीच घमासान युद्ध शुरू हो जाता है और स्त्री Sarkata को उठाकर इधर उधर पटकने लगती है, लेकिन आखिर में वो स्त्री को उठाकर फेंक देता है। अब सब कुछ विकी के भरोसे है, वही इस तलवार को निकाल सकता है। आखिर में विकी तलवार निकाल लेता है और स्त्री भी लौट आती है और वो विकी से तलवार लेकर Sarkate को बुरी तरह घायल कर देती है। फिर वो Sarkate को खोलते हुए लावा में डुबा देती है और उसके कटे हुए सिर को दो हिस्सों में काट देती है और लावा में फेंक देती है, जिससे कि Sarkata मर गया था। और गांव के सभी मर्द वापस अपने होश में आ जाते हैं। स्त्री अपनी बेटी से मिलती है और वो अपनी माँ से कहती है, अब तुम जा सकती हो। स्त्री वहाँ से चली जाती है। दोनों बाहर निकलकर देखते हैं कि बिट्टू ठीक हो चुका था और जितनी लड़कियों को Sarkata ने पकड़ लिया था वो सभी आज़ाद हो जाती हैं और भेड़िया भी दहाड़ते हुए वहाँ से चला जाता है। अगले सीन में हम विक्की और उस लड़की को देखते हैं और वो लड़की उसे बता देती है कि वो स्त्री की बेटी है, मगर उसकी माँ कभी उसे इस रूप में नहीं देखी थी, इसीलिए वो उसे मारना चाहती थी क्योंकि वो अभी भी वो अपनी माँ के लिए एक छोटी बच्ची ही है। विकी कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि स्त्री की कहानी तो पुराणों में लिखी हुई है और ये सबको तो बहुत समय हो गया। वो लड़की कहती है कि मैं बस अपनी माँ को मुक्ति दिलाना चाहती थी और ये सिर्फ तुम ही दिला सकते थे, इसलिए मैं तुम्हारे पास आई और मैंने तुमसे दोस्ती की और जो लोग मेरे बारे में जो भी कहते हैं वो सब सच है कि मैं एक chhaava हूँ। विकी पूछता है तो फिर हमारे बीच जो कुछ भी है वो सब झूठ है क्या? वो कहती है नहीं, हमारा रिश्ता हमेशा बना रहेगा। वो उसे कहता है मुझे तो आपका नाम भी नहीं पता। तो वो लड़की उसके कान में कुछ कहती है और वो वहाँ से चली जाती है ये कहकर कि दोबारा तुमसे मुलाकात होगी और ये मत भूलना कि जहाँ तुम हो वहीं मैं भी हूँ। फिर वो वहाँ से गायब हो जाती है और उसके बाद वहाँ पर उसके दोनों दोस्त आ जाते हैं और पूछते हैं कि आखिर उस लड़की ने विकी के कान में क्या कहा। विकी बस मुस्कुराते रहता है। अब इसके बाद जना जाता है भास्कर से मिलने के लिए जंगल में और वो उसे कपड़े देता है। भास्कर उसे पूछता है आखिर वो चीज है क्या और वो चंदेरी में कैसे आ गया। जना कहता है मैं तुझे बाद में ये सब बताऊंगा, लेकिन पहले हमें दिल्ली के लिए निकलना होगा। भास्कर कहता है दिल्ली नहीं, वहाँ तुझे खतरा है। जना कहता है क्यों, पोल्यूशन के वजह से? भास्कर कहता है नहीं, उससे भी बड़ा खतरा, वो लोग नस में दांत डालकर खून चूस लेते हैं। इसीलिए जना डिसाइड करता है कि वो यहीं रहेगा और वो भास्कर से कहता है दिल्ली जाने, लेकिन जाने से पहले भास्कर कहता है कि मेरी उस लंबी चोटी वाली लड़की से सेटिंग करा देना। जना कहता है जबान संभाल के, वो मेरी बेस्ट फ्रेंड की गर्लफ्रेंड है। इसके बाद हम मेंटल असाइलम वाले आदमी को देखते हैं जिसका Sarkata पूर्वज है और उसके पास एक कलश पहुंच जाता है रोल करते हुए, जिसमें के Sarkata का एक सिर का हिस्सा था जो उस आदमी के अंदर समा जाता है और Sarkate का शैतान उस आदमी को पजेस कर लेता है। और इसी के साथ 2024 में रिलीज हुई Stree 2 movie यहीं पर एंड होती है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को भी लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.